सब्सक्राइब कीजी GS Vloggers चानल को और इस बेल आइकेन के उपर क्लिक कीजी हमारी लेटेस सारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल GS Vlogger में दोस्तो पिछली वीडियो मैंने EBD के बारे में बताया था दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल G.S.Vlogger को सब्सक्राइब ने किया है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तों कार्बोरेटर हो या फ्यूल इंजेक्टर दोनों का काम एक ही होता है दोनों इंजिन के सिलेंटर में ओईल और एयर की मिक्स्चेर को सप्लाई करते हैं दोस्तों कार्बूरेटर और फ्यूल इंजेक्टर दोनों सिर्फ पेट्र इंजिन्स में रिखना किऊगा वुज़ के जाते हैं इसमिकular फिलिटिकर के Employee यह स्प्लाइ करते हैं इस दोस्तो इस सप्लाई को हम लोग मैनुवली एडजेस्ट भी कर सकते हैं उसमें एक स्कूरू दिया रहता है जिसे आप घुमा कर या फिर डीला करके आप अपने थ्रोटल रिस्पॉंस को बढ़ा या फिर गटा सकते हैं लेकिन इससे आपकी मायलेज एफेक्ट करती है अगर अपने थ्रोटल रिस्पॉंस को बढ़ाएंगे तो आपकी मायलेज कम हो जाएगी और अगर आप अंगर इस्प्रोटल रिस्पॉंस कु गटाएंगे तो आपकी मेलेज बढ़ जाएगी धुस्तो अगर बात कर ले कार्डुरेटर की फाइदे की तो दोस्तों कार्बोरेटर बहुत ही इजली अवी लेवल होता है मार्केट्स में कोई भी मैकैनिक या फिर मिस्तिरी जो होते हैं वो इसली कार्बोरेटर को रिपेर भी कर सकते हैं और यह इसी टू यूज होता है इसे अपने इंजिन में आराम से फिट कर सकते है और दोस्तों कार्बोरेटर फ्यूल एंजेक्शन के मुकाबले बहुत ही सस्ता होता है इसका कॉस्ट फ्यूल एंजेक्शन के मुकाबले बहुत ही कम होता है दोस्तों अगर बात कर ले कार्बोरेटर की नुकसान की तो सबसे पहला नुकसान दोस्तों यह है कार्बोरेटर को पता नहीं होता है कि इंजिन में कितने तेल की जरुवत है और कितने एयर की जरुवत है वह बस एक फिक्स्ट कॉंटिटी में एयर और ओयल की मिक्सिर को ही सप्लाइ करता है तो कार्बोरेटर का दूसरा नुकसान यह है कि इसमें हमारा फ्यूल होता है पूरी तरह के सबर नह नहीं होता है, दोस्तों अगर तीसरी नुक्सान की बात करें, तो यह हमारा throttle response होता है, वह उतना आच्छा नहीं होता है, हम लोग जब भी throttle को गुमाते हैं, तो उसके कुछ दिरबाद ही हमें power delivery मिल पाती है और हमारा जो गाड़ी है वो accelerate हो पाता है और दोस्तों कार्बोरेटर में एक चोक का भी function दिया जाता है जब भी सर्दियों के मौसमें हमारी गाड़ी जल्दी start नहीं हो पाती है तो उसमें होता क्या है कि हमारे जो fuel होता है वो engine के cylinder से जाकर चिपक जाता है और जिस वाएसे वो burn नहीं हो पाता है तो जब हम लोग चोक को on करते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि कार्बोरेटर से बहुत ज़्यादा तेल engine के cylinder में जाता है और फिर हमारी गाड़ी का ignition स्टार्ट हो पाता है तो दोस्तो यह थे facts कार्बोरेटर के बारे में अब हम लोग बढ़ते हैं fuel injector की तरफ दोस्तो fuel injection एक बहुत ही complex mechanism होता है जिसमें काफी सारे sensors लगे होते है जो कि एक main unit से जूड़े होते हैं जिसका नाम होता है ECU तो fuel injection system में हमें कार्बोरेटर वाली सारी facilities नहीं मिल पाती है जैसे कि कार्बोरेटर में क्या होता था कि हम लोग अपनी हिसाब से अपनी throttle response को बढ़ा या गटा सकते थे वह हम लग fuel injection में नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसका जो computer होता है वही monitor करता है कि engine के cylinder को कितने oil और air की जरूवत है और इसके अकॉर्डिंगे वह supply करता है दोस्तों अगर बात कर लिए fuel injection के फायदी की तो इसके कई सारी फायदे है जैसे कि सबसे पहला फायदा इसमें यह कि आपका जो fuel होता है वह 100% बर्न हो पाता है और इससे pollution भी बहुत ही कम होता है और इसका throttle response तो बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों और इसमें आपको रिवर्ब बहुत सार्प मिल पाता है दोस्तों fuel injection में किसी भी तरह की चोक की कोई facility नहीं दी जाती है क्योंकि fuel injector वाली जो गाड़ियां होती है वो सर्दियों के मौसम में भी recording है वो चेंज कर दोस्तों अगर बात करी fuel injector की नुकसान की तो दोस्तों सबसे पहला नुकसान इसमें यह है कि fuel injector एक बहुत ही complex mechanism है कोई भी जो local mechanic होते हैं वो इसको easily repair नहीं कर पाते हैं और दोस्तों Carburetor के मुकाबले यह बहुत ही महांगा होता है इसकी price जो होती है वो Carburetor से लगबग 5-6 गुना क्या सपास होती है और दोस्तों Carburetor को लगाना काफी simple चीज है लेकिन fuel injector उतना ही complex चीज होता है और दोस्तों most of the cases में आपको आपके fuel injector को totally replace ही करना पड़ता है कि को रिपेर नहीं हो पाता है दोस्तों अगर बात कर लिए इसके दूसरे नु कर पाएगा और आपकी गाड़ी चलने से ही फिर इंकार कर देगी आपकी गाड़ी नहीं चल पाएगी लेकिन दोस्तों पहले के मुकावले अभी fuel injectors वाली जो गाड़ियां है थोड़ी से सस्ती जरूर हुई है क्योंकि एक लाग के अंडर में भी आपको fuel injector वाली बाइक को लाइक किजिए अपने दोस्तों के साथ कमेंट करके हमें बताएं कि वीडिया आपको कैसा लगा और हमारे चैनल जीएस व्लागर को प्लीज सब्सक्राइब के जिए थैंक यू फूर वाचिंग फ्रेंड स्टे कनेक्टेड